नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यसभा में विपक्षी पार्टियों, उनके नेताओं और साथ ही साथ ये जो दिल्ली के बॉर्डर्स पे फर्जी किसान नेता जमे हुए हैं, इनकी जबरदस्त धुलाई की है। एक एक आरोप का जवाब दिया। कानून के ऊपर जो बवाल, जो सवाल पूछे जा रहे हैं, उन सारे सवालों का भी जवाब दिया। साथ ही साथ ये जो देश को बदनाम करने की जो इंटरनेशनल साजिश हो रही है, इसका भी खुलासा किया। और साथ ही साथ ये रिहाना, मियाँ खलीफा, ये जो वामपंथियों के द्वारा पैसे लेकर के ये जो ट्वीट का जो खेल हो रहा है, उसको भी जबरदस्त जवाब दिया है प्रधानमंत्री मोदी ने। और तो और ये जो कुछ आंदोलनकारी जो पैरासाइट्स हैं, जिन्होंने अपनी जीविका को ही आंदोलन बना लिया है, वो दरअसल उनके बारे में एक नया डेफिनेशन उन्होंने दिया। उन्होंने कहा ये परजीवी आंदोलनजीवी हैं। ये आंदोलनजीवी मतलब ये हो गया, ये पैरासाइट परमानेंट आंदोलनकारी हैं, ये कहीं स्टूडेंट की का हो या फिर मुसलमानों का हो, दलितों का हो, ये हर जगह पहुंच जाते हैं। लेकिन आज के भाषण में प्रधानमंत्री मोदी ने एक ऐसे टेक्निक का इस्तेमाल किया है कि जिसे सुनकर विपक्षी पार्टियां भाग खड़े हुए, उन्हें भाषण के बाद वॉकआउट करना पड़ा, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस को मनमोहन सिंह के ही बयानों से घसीटा। ये जो राकेश टिकैत, ये जो आरएलडी किसान नेता, तो सबसे बड़े किसान नेता चौधरी चरण सिंह के के बयान को लेकर के ही उनको पूरी तरीके से जवाब दिया। लेकिन सबसे मजेदार बात यह हुई कि इन्होंने कहा कि इस देश में दो तरह की पार्टियां हैं, दो तरह के लोग हैं, दो तरह के नेता हैं। एक वो जो समस्या का समाधान निकालने में जुटे हुए हैं और दूसरे वो जो खुद एक समस्या बन गए हैं। ये समाधान नहीं निकालना चाहते, ये खुद देश के सामने एक समस्या बन गए हैं। मतलब ये कि जो फर्जी किसान आंदोलन के नाम पे ये जो दिल्ली को बाकायदा बंधक बनाने की जो कोशिश चल रही है, हिंदुस्तान को बाकायदा बदनाम करने की जो साजिश चल रही है, उन लोगों ने जिन्होंने लाल किले पर तिरंगा का अपमान किया है, उन्हें प्रधानमंत्री ने समस्या बताया है कि ये लोग दरअसल प्रॉब्लम है इस देश की। ये वामपंथी, ये जो विदेशी विचारधारा, उन्होंने बड़ा अच्छा शब्द का इस्तेमाल किया, FDI, foreign direct destructive ideology. ये वामपंथी, ये मार्क्सिज्म और ये नया नया किस्म का ये जो देश भर में, दुनिया भर में जो चल रहा है हंगामा, उसके बारे में उन्होंने बताया। लेकिन जो मूल बात थी उन्होंने साफ-साफ कह दिया अपने भाषण के जरिए कि सरकार ने ये जो कृषि कानून वो जो लेकर के आए हैं उसको वो अब बदलने वाले नहीं हैं। उन्होंने साफ-साफ कहा कि ये कानून बनाना न बनाना, कानून में बदलाव लाना, ये तो डेम-, किसी भी डेमोक्रेसी की एक सहज प्रक्रिया है। दो साल, तीन साल, चार साल, बड़े-बड़े कानूनों में हर साल कुछ न कुछ बदलाव किए जाते हैं। ये बात कि भाई डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी में आप एग्री करेंगे ना करेंगे, लेकिन उन्होंने एक जो मूल प्रहार किया कांग्रेस के ऊपर, उन्होंने ये कहा कि ये सारे लोग कांग्रेस पार्टी या विपक्ष के लीडर्स, इन लोगों ने कानून के ऊपर सवाल तो खड़े किए, लेकिन कानून की जो फिलॉसफी है, जो विचार है, जिस सोच से इस कानून को बनाया गया है, उसके ऊपर कांग्रेस पार्टी ने कुछ नहीं कहा। वो क्यों नहीं कहा? तो प्रधानमंत्री ने बताया कि भाई आपको इन कानून के जरिए जो बदलाव होगा, जो गरीब किसान को इससे फायदा पहुंचने वाला है, तो कांग्रेस पार्टी को उन्होंने मनमोहन सिंह के उस बयान का याद दिलाया जिसमें उन्होंने कहा था कि हम देश के अंदर जब यूपीए की सरकार थी, जब वो प्रधानमंत्री थे, तो उन्होंने संसद में यह बयान दिया था कि वो एक ऐसी व्यवस्था लाने वाले हैं कि जिसमें किसान पूरी तरीके से आजाद होगा, वो अपने प्रोडक्ट्स को कहीं भी बेच सकता है। अब ये बात सुनते ही कांग्रेस पार्टी के जो लीडर्स जो राज्यसभा में बैठे हुए, जो टेलीविजन पे जो चेहरे नजर आ रहे थे, उनको ऐसा लगा कि उनके शरीर को जो लकवा मार गया, क्योंकि ये बयान मनमोहन सिंह, और उन्होंने तंज भी कसा कि भाई इस, इसकी सफलता के बाद कांग्रेस पार्टी स्वयं ये कह सकती है कि भाई ये हमने बताया था, प्रधानमंत्री मोदी मनमोहन सिंह की पॉलिसी को आगे बढ़ा रहे हैं, तो उसमें कोई बात नहीं, आप इसका क्लेम ले सकते थे, लेकिन नहीं, आप जो देश का जो विपक्ष है वो खुद एक समस्या बनता चला जा रहा है, वो हिंदुस्तान के डेमोक्रेसी के ऊपर ही सवाल उठा रहा है। और उन्होंने कहा कि आपका प्रधानमंत्री मोदी से, विपक्ष को वो उन्होंने बताया कि अगर आपको बीजेपी से प्रॉब्लम है, प्रधानमंत्री मोदी से प्रॉब्लम है, आप बाकायदा इसके ऊपर प्रहार कीजिए, हमें क्रिटिसाइज कीजिए, गालियां दीजिए, वो सब मैं स्वीकार कर लूंगा, लेकिन हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी के ऊपर ही प्रहार करना ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, ये उचित भी नहीं है। और ये उन्होंने बताया कि किस तरीके से, और एक और नई बात उन्होंने कही, पहली बार संसद के अंदर कोई प्रधानमंत्री हिंदुस्तान के पहले प्रधानमंत्री के रूप में सुभाष चंद्र बोस का किसी ने नाम लिया हो। उन्होंने कहा कि आजाद हिंद फौज की जो सरकार जो बनी थी उसके पहले प्रधानमंत्री सुभाष चंद्र बोस ने एक बात कही थी कि हिंदुस्तान की जो डेमोक्रेसी है वो कोई वेस्टर्न इंस्टीट्यूशन नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान का जो इतिहास है, हिंदुस्तान की जो परंपरा है और उसकी जो खूबसूरती है, हमारे डेमोक्रेसी में तो सत्यम शिवम सुंदरम की परछाई है। और इसलिए जो लोग हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी के बारे में जो छाती पीट रहे हैं वो बिल्कुल बेबुनियाद है। और उन्होंने ये भी बताया कि किस तरीके से दुनिया भर के लोगों के जरिए हिंदुस्तान को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। और ये जो प्रॉब्लम है, ये जो विपक्ष है, उन्होंने बताया कि ये विपक्षी, ये जो राहुल गांधी, ये येचुरी, ये जो आरजेडी, ये समाजवादी, इन्होंने कहा कि ये खुद इनकी राजनीति ऐसी हो गई है कि ये स्वयं इस देश की एक समस्या बन चुके हैं। उन्होंने बताया कि किस तरीके से 2014 के बाद जब बीजेपी की सरकार आई, जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने, जब उन्होंने बैंकों के बारे में कहा कि भाई हर गरीब से गरीब शख्स के पास वो बैंक अकाउंट होगा, तो इन लोगों ने क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया। आज सबके पास है। उन्होंने यह भी कहा कि जब हमने डिजिटल इंडिया लॉन्च किया, उस मिशन को लॉन्च किया, तो सारे लोग कहने लगे भाई किसके पास फोन है, कैसे क्या होगा, ये बकवास है, ये सपने दिखाने वाले, ये जुमला है, तो ये है तो वो है। लेकिन उन्होंने आंकड़े दिए कि आज 4 लाख करोड़ रुपए डिजिटल ट्रांसफर हो रहा है, यूपीआई के जरिए वो ट्रांसफर हो रहा है। तो ये जो विपक्ष जो हर चीज पे सवाल खड़े करके सरकार को, प्रधानमंत्री मोदी को घेरने की जो कोशिश करता है, वो हर बार वो फेल हो जाते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि एक तरीका था, उन्होंने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया, और खास करके जो किसान लीडर हैं उनके, उनको चौधरी चरण सिंह की याद दिलाई। और चौधरी चरण सिंह जो कहते थे कि इस देश में जो majority of small and marginal farmers की जो संख्या है, उसको इस MSP का कोई लाभ नहीं पहुंचता। ये जो हर बार इलेक्शन के पहले कांग्रेस पार्टी किसानों के ऋण को माफ कर दिया करती थी, उसका भी फायदा नहीं हो सकता है। उन्होंने साफ साफ कहा कि चौधरी चरण सिंह ये कहते थे कि हिंदुस्तान की जो एग्रीकल्चर की जो व्यवस्था है, जो सरकारी अप्रोच है, उससे गरीब किसान का कोई भला नहीं हो सकता। Capital TV में लगातार इस बात को हम लोग शुरू से कहते आ रहे हैं कि इस देश के अंदर 86% स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, जिन्हें ना MSP से कुछ लेना देना है, ना उन्हें बैंक लोन लेना देना है, ना उन्हें सब्सिडीज से कुछ लेना देना है। ये तो हैंड टू माउथ है, सब्जियां उगाते हैं, कुछ उगाते हैं और वो शहर की तरफ भागते हैं रोजगार ढूंढने के लिए, रिक्शा चलाते हैं, सब्जियां बेचते हैं, मजदूरी करते हैं, कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं। जब बुआई का समय होता है, कटाई का समय होता है, तो वापस वो गांव जाते हैं। इस तरह से हिंदुस्तान का गरीब किसान स्ट्रगल कर रहा है जिंदगी जीने के लिए। मोदी ने कहा कि हम उसको बदलना चाह रहे हैं।
ये जो एक तरीका था हिंदुस्तान के अंदर में कि इलेक्शन के पहले कर्ज माफ कर दो, तो उसका फायदा सिर्फ वो रिच फार्मर्स को पहुंचता था जो अभी इस जगह पे वो जो बैठे हुए हैं, जो दलाल, जो मंडी के दलाल हैं, ये जो किसान नेता हैं जो MSP को आगे बढ़ाने के लिए हिंदुस्तान के अंदर में राजनीति करते थे और पहले लॉबिंग किया करते थे, ये उनके लिए था। मतलब ये अब तक जो सरकार चल रही थी वो अमीर किसानों के लिए चलाई जा रही योजना थी। उन्होंने साफ-साफ कहा ये जो पुराना ढर्रा था उसको हमने बदलने की कोशिश की। ये जो फसल बीमा योजना है उसके तहत नब्बे हजार करोड़ रुपए किसानों को दिए गए हैं। मतलब आप समझिए ये इतनी बड़ी राशि जो किसी भी कर्ज माफी योजना से कहीं ज्यादा है जो गरीब किसानों तक ये पैसा पहुंचा है, नब्बे हजार करोड़। और उन्होंने ये भी बताया कि कोरोना काल के दौरान जो गरीब किसानों को जो पैसे जो ट्रांसफर किए गए हैं बैंकों में, उसमें एक लाख पंद्रह हजार करोड़ रुपए बांटे गए हैं अब तक। और उन्होंने ये भी बताया इससे बारह करोड़ से ज्यादा किसानों को फायदा हुआ है जो गरीब थे। अब इस तरह के आंकड़े, इस तरह की बातें, और इसमें सबसे अहम बात कि कोई भी योजना जिसके बारे में उन्होंने बात की, चाहे वो बीमा योजना हो, चाहे फिर वो किसानों को सहायता राशि देने की बात हो, इसमें कोई करप्शन नहीं है। कांग्रेस पार्टी की सरकार होती तो यह पैसा अब तक तो पहुंचता भी नहीं और कई अधिकारी, नेता, एमपी, एमएलए, मंत्री सब खरबपति बन गए होते। तो कहने का मतलब यह है कि प्रधानमंत्री ने आज दो तीन साफ-साफ सिग्नल उन्होंने दिए। पहली बात उन्होंने कि जो विपक्ष किसानों के जरिए जो राजनीति कर रही है वो डिस्ट्रक्टिव है। ये जो विचार है, ये जो विचारधारा है, ये विदेशी विचारधारा हिंदुस्तान के ऊपर लादा जा रहा है जो अपने आप में हिंदुस्तान को तबाह और बर्बाद करने वाला है। उन्होंने बताया कि जो विपक्ष के जो रवैया है ये समस्या का समाधान ढूंढने वाला राजनीति नहीं है, ये दरअसल खुद अपने आप में हिंदुस्तान के सामने एक समस्या बनकर उभर रहे हैं। और तीसरी बात जो उन्होंने बहुत ही सही तरीके से समझा दी देश को भी और विपक्ष को भी और ये फर्जी किसान नेताओं को भी कि कम वोट में ये जो कानून है वो वापस नहीं लिया जाएगा और MSP जो चल रही थी वो चल रहा है, अभी भी है और आगे भी चलता रहेगा। ये बात उन्होंने साफ कर दिया कि आपको आंदोलन करना है, आप बैठ के आंदोलन करते रहिए। उन्होंने एक मानवीय, एक ह्यूमैनिटेरियन अपील भी की कि आपको बैठना है आप बैठें, आप बूढ़ों, बच्चों, औरतों को बिठा देते हो इस प्रदर्शन में, वो ठीक नहीं है, उनको घर भेज दीजिए। और जिनको नेतागिरी करना है, जिनको राजनीति करनी है, वो दिल्ली के बाहर जब तक मन करे आप बैठें, ये कानून वापस नहीं होगा।
हमारी नज़र इस किसान आंदोलन पे बनी हुई है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।